नमस्कार, मैं आपका दोस्त engineer Prabhat Kumar Singh, Nirala construction YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही खूबसूरत खिड़की का design दिखाना चाहता हूं। और दोस्तों, आपको पता ही है कि अगर आप एक अच्छे खिड़की के साथ अपना घर बनाते हैं तो आपका घर का जो लुक है वो कई गुना तक बढ़ जाता है। तो आइए चलिए देखते हैं इस खूबसूरत खिड़की को। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस खिड़की का, तो इसे पाँच फीट बाई चार फीट में बनाया गया है, मतलब पाँच फीट चौड़ा और चार फीट ऊंचा। ये देखिए जो ऊंचा वाला भाग है वहाँ पे भी, और ये जो नीचे वाला भाग है सील लेवल वहाँ पे भी आप देखेंगे, और इधर साइड में भी तो बिट design का काम किया गया है। और खुशी का बात ये है कि ये जो लगभग तीन इंची बाहर निकालते हुए बीट बनाया गया है, इसे ईंट की मदद से ही बनाया गया है। ये देखिए दीवार जोड़ते समय यहाँ पे आपको तीन इंची बाहर ईंट को निकलवा लेना होता है और इस टाइप से आपको बाद में प्लास्टर करके इसको फिनिश कर देना होता है। तो कुछ लोग नीचे वाला हिस्सा को ढलाई के द्वारा भी बनाते हैं, लेकिन ढलाई में आपका जो खर्च है वो ज़्यादा बैठता है। तो चलिए मैं आपको दूसरे एंगल से दिखाता हूँ ताकि सारी चीज़ें आप अच्छे से समझ पाएँ। तो देखिए कुछ इस टाइप से इस घर का जो खिड़की है उसका फ्रंट व्यू है और वुडन का यहाँ पे डोर लगाया गया है। आप देख सकते हैं जो पल्ला है वो लकड़ी का लगाया गया है। ऊपर वाला हिस्सा का बात किया जाए तो स्लोप design है और वहाँ भी देखेंगे तो आपको स्लोप design में भी फर्नीचर का वर्क किया गया है। तो देखिए ऊपर में स्लोप design, उससे आपको कंक्रीट के द्वारा ढलाई करते हुए बनाना होता है। लगभग 16 इंची बाहर इसे निकालते हुए छज्जा को बनाया गया है। यहाँ पे देखें तो फर्नीचर वर्क भी काफ़ी कमाल का है, काफ़ी अच्छा यहाँ पे आपको फिनिशिंग देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अभी ग्लास लगाने का जो काम है वो बाकी है, यहाँ पे ग्लास लगाया जाएगा। तो देखिए नीचे वाला जो पल्ला है वहाँ पे जो ग्लास का काम है वो कंप्लीट हो चुका है। काफ़ी अच्छा design है। बहुत ही जल्द मैं आपको इस घर का फ्रंट व्यू भी लाने वाला हूँ इस चैनल पे, वीडियो construction कोस्ट के साथ आएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लीजिए। चलिए मैं आपको कुछ और दूसरा एंगल से दिखाने का कोशिश करता हूँ जिससे आप अपने घर के लिए एक अच्छा window बना पाए। तो देखिए जो ऊपर वाला हिस्सा है स्लोप design में बनाया गया है उल्टा भी आकार का, उसके ऊपर देखेंगे तो आपको जो आजकल नए ज़माने वाला क्ले रोप, मतलब जो छप्पर design आता है, उसका इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है। जब कलर यहाँ पे चढ़ाया जाएगा तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलने वाला है। बात किया जाए कि जो ऊपर वाला उल्टा भी शेप में छज्जा है उसे कितना मोटा ढलाई किया गया है, तो उसे साढ़े तीन इंची यहाँ पे मोटा ढलाई किया गया है। तो देखिए कुछ इस टाइप से इस window का बनावट है। आप एक बार और सामने से देख लीजिए। कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही मायने रखता है। अभी तक जो काम किया गया है काबिले तारीफ़ है, लेकिन इसमें एक अच्छा कलर कॉम्बिनेशन के साथ इस घर को जब पेंट किया जाएगा तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब के साथ वीडियो को लाइक अवश्य कीजिए।